आज की वीडियो में जैनिजम जैन धर्म के वारे में पढ़ने वाले और जैन धर्म के वारे में यतने भी इंट्रेंस एक्जाम से रिलेटेड क्वेश्चिन वनेगी उनके लिए हम लोग देखेंगे तो जैनिजम आपका ज्यादा नहीं है आज की वीडियो थोड़ी के वारें पढ़ाए था और उनका फांडर के बताया था कि उनके सनस्थापक थे खुद भग्मान बुध्धि थे तो जैनीजम की सनस्थापक कोन हो जाएंगे और जैने इसम के फांडर को जाईए तो पूरा प्रस्रे इनको जाता है रिसप्ड़ जो थे जैनिजम इनके व वही लोग तरह कर लाते हैं और त्विर्थांकर एक तरह से बहुत ही ऊचा पूश्ट होता है मातले जैनिसम के अंदर जैनधर्म के अंदर 24 त्विर्थांकर्स हुए अब देखो यहाँपर 24 लोगों का नाम याद रखना बहुत ही मुस्कीर हो जाता है तो आप लोग जो में चुबीशों में से जो पहले जो प्रिथांकर होंगे उनका नाम हमिश्चा याद रखना बाकी जो आएं गये उनके नाम याद रखना पॉसिबल नहीं है और जरूरी भी नहीं है तो तो विश्व तिन थांकर में से आपको first and last उसके बाद जो 23 तिर्थांकर थे, second last उनका नाम याद रखना है, पहले तो हो जाएंगे खुद रिसब देब, दुसरे को नहीं याद करना है, उसके बाद एड़ेक 23, 24 को याद करना है, तो 23 तिर्थांकर जो थे, उनका नाम पारस हो जाएंगे, और पहले खुद जो founder थे, संस्तापक थे, पहले तो इत्थांकर खुद रिसब देब हो जाएंगे, और ग्यान प्रात कर लेने के बाद इन्हों ने कुछ ग्यान हम लोग उकुद दिया, जैसे कि जूट नहीं बोलना चाहिए, धन संग्राह ना करना चाहिए मतलब धन को जावा नहीं करना चाहिए, और हिंसा नहीं करना चाहिए, लडाय वगेरा में जादा इन्वॉल्म नहीं रहना चाहिए, तो यह इनके चार ग्यान थे, जैसा कि मैंने बताया, लाष्ट और सबसे लाष्ट जो 24-3 तांकर थे, वो कहों थे, तो वो लार्ड ने नाम आप लोगों को बताया, तो उनको रखीएगगा, और पुछा जाता है कि जैन धर्म के सनस्तापक कई थे, आक्शुल में सनस्तापक कि इनको माना जाता है, तो उनका जो नाम आपको याद रखना है वो Lord Mahavira हो जाएगा, Swami Mahavira को actual में बास्लविक में इनको संसाबक माना जाता है, तो Mahavira जो जिनको actual तृथांकर माना जाता है, उनके वारे में डेल में हम लोगों को पढ़ना है, और एक एक चीजे को हम लोग नोटिस ध्यान में रखना है, और खास वाग ये है कि जो Lord Mahavira थे एक बिहारी थे और ये बिहार के रहने वाले थे, बिहार में कौन सा जगा, तो यहाँ आपको देख सकते हैं, कुंडग्राम कौन से, मुझपरपूर के आप लोग होंगे, तो आप लोग इसको पचान करें होगे, कुंडग्राम एक जगा है, और इस्ट्रिक मुझपरपू बिहार और जन्म का समय पुछा जाए तो 540 BC, 540 BC में इनका जन्म हुआ था, और इनके जो पीता जी थे, उनका नाम सी दार्थ था, इस एक राजा थे, और सकौन से कुल के, सस्त्रिये क्लैन के, तो आप लोग रिगवेदिक काल में आपने देखे होंगे, बहुत सारे सिक्सवी प्रिंच चेतक ओफ बैसाली, पीता जिदार्थ मातजी त्रिशाला थी, और इनके कंटमप्रेरी कौन थे, जब लॉड महावीरा का समय चल रहा था, तो इस समय राजा कौन थे भारत में, उस समय राजा बिंबिसार थे, लॉड महावीरा की 22 के वारे में अगर आ जाना, तो आप लोग इनके वाइफ पा नाम यसोधा याद रखेगा, married to यसोधा, यहाँ पर mention भी है, और इनके बेटी होई ना, उनका नाम प्रियादर्शिना, प्रियादर्शिना साइध है, प्रियादर्शिनी से आप लोग याद रखेगा, whose husband, और जो इनकी बेटी जो असे करने का मतलब होता है, घर क्याग चना, कहीं पर बन वगएरा में, और जो पुद्ध भगवान किये थे, यग वगएरा या फिर टपस्या, तपस्या करते होते हैं, तो टपस्या वगएरा करने के लिए, कब निकले थे?, तीस साल की उमर में निकल पड़े थे, और अगवान बुद्ध को मात्र 6 साल में ग्यान प्राप्ती हो चुकी थी इनको 12 साल लग गया है 12 साल कटोड़तर प्रश्या की उसके बाद कहां पर की और कौन से ब्रिक्ष के नीचे की ये भी इंप्रॉर्टनेंट होता है कभी-कभी एकजाम में तो साल ब्रिक्ष के नीचे इ नदी का नाम अगर पुछा जाए तो आप लोग रिजू पालिका नदी के किनारे पे इनको पुरा जो ग्यान है मिला था और जो लिग भी पुरा ग्यान प्राप्त कर लेते थे उसको कवल ले कहा जाता था कवल ले इसको भी आखिएगा जो ग्यान प्राप्ति हो जाता है और जगा का नाम पुछा जाएगा कि कहां पर इनको knowledge मिली थी तहा दा outside the town of यहां पर town है उसके जो बगल में जगा है जिसका नाम है जरीम विक ग्राम नाम है वहां पर इनको supreme knowledge की प्राप्ति हो गई थी एक खास वात वता हूं जहां पर भी मैं रहता हूं वहां पर ही जो Lord मह महावीरा थे स्वामी महावीरा थे उन्होंने पहला उपदेश दिया था ठीक है राजगीर में इन्होंने पहला उपदेश दिया था तो पहला उपदेश आपने जान लिया तो लास्ट वाला भी जान लिए जैसे कि पहले आप तिर्थांकर के नाम जाने रिसवदेव करके जुरूर बदाएगा उनका नाम क्या था जो 23 तर्थांकर थे तो यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं कि उपदेश के बारे में पहला उपदेश जो महावीरा थे उन्होंने राजगीर में दिया था ठीक है दूसरा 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 चौरा उपदेश हमको नहीं पढ़ना है लाश्ट वाल आप देखते हैं पहला राजगीर में और लाश्ट उपदेश कांज या था पावर पूरी में तो यह भी आसपास का ही जगा है राजगीर के आसपास में पढ़ता है मतम नलंदा जिला में पढ़ता है ज्यान प्राप्ति कर लेने का वाद इन्होंने कुछ पांच रिजे बोली पांच पंचायन धर्म बताया जैसे कि पांचो क्या क्या है पहला है जूट नहीं बोलना चाहिए धन संक्रा नहीं करना चाहिए पहले भी मैं इसका जिक्र कर चुका हूँ आपको पास चोरी नहीं करना चाहिए हिंसा नहीं करना चाहिए और ब्रहमेच ब्रह्मिचर्य का बालन करना चाहिए तो पांचों हो सके तो याद रखना एक्जाम से इससे आपका कोई रिलेना देना है नहीं बस ऐसे समझने के लिए मैं आप से लिखती इसको शेयर कर दिया जैसे हम लोग आज कल जाते हैं मंदिर वगेरा में पुजा करने तो मुर्ति के कर लेने से हमारा जो भी दुख दरदे मिट जाएगा इनका पूरा पूरा नहीं मानना था यह बात अब बोलोगे तो सर यह मानते गया थे तो यह सबसे ज्यादा जो एक चीज था जिसको बहुत माना करते थे इनका मानना था कि पुनर जर्म होता इंसान का जैसे अभी आप आप मर जाते हैं भगवान ना करे कि ऐसा किसे के साथ हो मतलब फूर इग्जामपल अभी कोई मर जाता है तो उसका पुनर जर्म होगा 100 परसंट होगा यह किन का मानना था महाविर स्वामी का मानना था और महाविर स्वामी ने जितने भी उपदेश दिये राजगीर में दि ऐसा का नाम अगर आप आपे पुछी देता है एकजाम में या दखिएगा इन्होंने प्राकि pot capacity लेंगवेज में इन्होंने पूरा उपदेश दिया था तो प्रकर्तिग वसा आप लोग याद दखिएगा फिर जो आया है उनको जाना यहें महावीर थे वही इंसानी है उन आप लोग यहां पर देख सकते हैं 468 BC दिया गया है उसको याद रखेगा कब जब मढ़ते ही तो इनका साल 72 साल जैसे कि मैंने बताया लास्ट उपडेस इन्होंने पावपूरी में ही दिया था मिरित्यों भीप पावपूरी में ही हो जाती है और जो भी धनम को महावीरा को फॉलो घरा जाता है newspaper का जाता है हमारा religion हिंदू है at last आप लोगों को देखी यह जैन सेक्स पढ़ना है तो जैन सेक्स में आपको दो चीजे पढ़नी है स्वेतंबर्स अंदि गावन्स क्या होते तो स्वेतंबर्स जो होते थे यार यह वाले वो उजले उजले बस्त्र पहना करते थे आपको अगर कोई इंसा कोई धर्म में उजला बस्त्र उपर से निचे पहना मिल जाए ना तो समझ जाए आगा है दूर से ही कि वह जैन धर्म बाले लोग है और वो स्वेतंबर्स है जैन धर्म भी दो तुकड़े में बढ़ चुका था भगवान महाबिर्य के मृत्य को बाद है ऐसा क्यों हुआ थ तो मैं जैसा कि यह भी राजगीर में रहता हूं तो मैंने खुद देखा इनको आखो से कि बिना कपड़ा के रोड पे चलते हैं और अंडर्वियर वगएरा कुछ भी नहीं रहता था तो पूरे के पूरे नंगे रहते थे जैसे कि होमो सेपियन्स वगएरा पहले के जमाने कि दो टुकुड़ों में बढ़ जाता है दो टुकुड़ों में क्यों बढ़ता है इनके दो जो परम सिस्य थे प्रियस सिस्य थे उनका नाम यादर कियेगा इन दोनों नहीं इसको अलग अलग बाट देते हैं एक थे भद्र बाहु ठीक है एक थे भद्र बाहु दूसरे थ अच्छे से रहते थे दिगांबर्स बगेरा था थोड़ा अजीव सा लगता है ना बिना कपड़ा के दुरू कर घूमते हैं यह लोग तो दिगांबर्स क्या हुआ था कि जब यह लोग इनका समय था ना तो उस समय मौरिकाल चल रहा था चंद्रगुप मौरिका समय चल रहा तो क्या रहता है कि मगत समराज में उस समय बारा सालों के लिए भीसा नकाल पड़ जाता है आप भी देखो अगर आप जिस सहर में रह रहें पटणा बिहार, लखनओ, उत्तर-प्डिस कहीं पे भी उस सहर में आगर भीसा नकाल पड़ जाता है कोई भी दुकान वगेरा नहीं खुलता है सब्जी वगेरा नहीं मिलता है और कोई भी समान जो जरूरत की है नहीं मिलने लगती है दूद वगेरा जितनी वी चीज़े तो क्या आप उस सहर में रहेंगे उसी संदर में आप लोग समझे कि भीसन अकाल पड़ा था तो दिगां रहा जैसें का श들이 तो अपने गर होता है आप अप का प्रसण घर कहीं और है जैसे कि आहां भी रह रह रहे रह है रहा है तो कितना भी हो जाया, रेंट वाला घर से अच्छा तो अपना खुद का घर होता है, क्यों जो दिगामबर्स लोग जो थे, अकाल जैसी खतम होता है, तो रन्त लोटके बापस चले आते हैं, उतना दिर से मैंने आपको दिगामबर्स दिगामबर बोला, दिगामबर वाले ल भद्र बाहु अपना मगल समराज में वापस आके यह दिगामबर्स का फिर क्रियेशन करते हैं, दिगामबर्स मनाते हैं, और दिगामबर्स क्या होता है, आप लोग को मैंने अभी बताया दिये ही, तो आज की वीडियो बस इतना ही, वीडियो अच्छा लगा है, तो लाइ पिरस कर देजागा, थांक्यों वाचिंग मैं वीडियो